आज की इस वीडियो में हम क्लास टेंथ का आपका मैथ्स का चैप्टर नंबर फाइव है ARITHMETIC PROGRESSION। आज हम एग्जाम्पल नंबर इलेवन और ट्वेल्व करने जा रहे हैं। इलेवेंथ एग्जाम्पल है आपका find the sum of the first twenty two terms of the AP. AP है आपकी eight three minus two and so on. यहाँ पर आपको एपी गिवन है, यहाँ पर मैं आपके लिए एपी लिख लेता हूँ। एपी है आपकी eight three minus two and ये आपकी कंटिन्यू है। अब यहाँ पर आपको सम बताना है ट्वेंटी टू टर्म्स का, फर्स्ट ट्वेंटी टू टर्म्स का, यानी कि यहाँ पर आपको एस एन की वैल्यू फाइंड करनी है और एन है आपका ट्वेंटी टू। आप फॉर्मूला जानते हैं एस एन का, इसका आपका फॉर्मूला होता है एन बाई टू ब्रैकेट में टू ए प्लस में एन माइनस वन मल्टीप्लाई में डी। अब यहाँ पर से सबसे पहले हमें यहाँ पर ए पता होना चाहिए। ए होता है आपका फर्स्ट टर्म, फर्स्ट टर्म है आपका यहाँ पर एट, फर्स्ट टर्म है आपका एट और यहाँ पर आपको डी की वैल्यू भी चाहिए, यानी कि कॉमन डिफरेंस। कॉमन डिफरेंस हो जाएगा आपका थ्री माइनस एट यानी कि माइनस का फाइव। अब यहाँ पर आपको एस एन की जो ट्वेंटी टू की वैल्यू होगी एस ट्वेंटी टू की, यानी कि sum of twenty two terms, ये हो जाएगी आपकी ट्वेंटी टू बाई टू ब्रैकेट में टू मल्टीप्लाई ए यानी कि टू मल्टीप्लाई एट, ये हो जाएगा आपका सिक्सटीन प्लस में एन माइनस वन, एन की वैल्यू है आपकी ट्वेंटी टू माइनस में वन और कॉमन डिफरेंस है आपका माइनस फाइव का। अब सॉल्व कर लेते हैं, आपका आंसर आ जाएगा, ये कैंसिल हो जाएगा इलेवन बार में और ये हो जाएगा आपका सिक्सटीन प्लस में ट्वेंटी वन इंटू में माइनस फाइव, यानी कि इलेवन इंटू ये हो गया आपका सिक्सटीन माइनस का one zero five, eleven into minus का एटीन, एटी नाइन, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे आपका आंसर आ जाएगा माइनस का नाइन सेवेंटी नाइन। ट्वेल्थ एग्जाम्पल है आपका, ट्वेल्थ एग्जाम्पल है आपका if the sum of the first fourteen terms of an AP is one zero five zero and its first term is ten, find the twentieth term. यहाँ पर आपको ट्वेंटीथ टर्म फाइंड करनी है और यहाँ पर आपको फर्स्ट टर्म गिवन है, यानी कि ए की वैल्यू आपको यहाँ पर गिवन है टेन के इक्वल और यहाँ पर आपको सम गिवन है फोर्टीन टर्म्स का, यानी कि एस फोर्टीन ये है आपका वन जीरो फाइव जीरो। तो फिर यहाँ पर से आपको वैल्यू फाइंड करनी है ट्वेंटी टर्म्स की, यानी कि जो आपका ट्वेंटी टर्म होगा उसकी वैल्यू क्या होगी, यानी कि ए ट्वेंटी की वैल्यू आपको यहाँ पर फाइंड करनी है। चलिए सॉल्व करते हैं। ए ट्वेंटी आपका निकलेगा ए प्लस नाइनटीन डी से। अब यहाँ पर से एस फोर्टीन की आपकी वैल्यू होगी फोर्टीन बाई टू ब्रैकेट में टू ए, ए की वैल्यू आपकी टेन प्लस में एन माइनस वन यानी कि फोर्टीन माइनस वन मल्टीप्लाई में डी, कॉमन डिफरेंस आपको यहाँ पर पता करना है, इज इक्वल टू में वन जीरो फाइव जीरो। अब यहाँ पर से ये कैंसिल हो जाएगा, ये आ जाएगा आपका सेवन, सेवन इधर आके डिवाइड आ जाएगा।
ये हो जाएगा आपका टू टेन जा ट्वेंटी प्लस में thirteen D is equal to में यहाँ पर सेवन नीचे इसके डिवाइड में आएगा, ये आ जाएगा आपका वन फिफ्टी, यहाँ पर से ट्वेंटी को इधर भेज देते हैं, ये हो जाएगा आपका thirteen D is equal to में वन थर्टी, यानी कि डी की वैल्यू आ गई आपकी टेन के इक्वल। अब यहाँ पर से आपको डी की वैल्यू पता लग गई, ए की वैल्यू आपको यहाँ पर पता ही है, तो फिर यहाँ पर से आप आसानी से इसकी वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। ए की वैल्यू आपकी टेन प्लस में नाइनटीन इंटू कॉमन डिफरेंस है आपका टेन का, ये हो जाएगा आपका टेन प्लस वन नाइन्टी यानी कि टू हंड्रेड। तो फिर आपको ट्वेंटी टर्म की वैल्यू पता लग गई टू हंड्रेड, तो फिर ये आपका इस क्वेश्चन का आंसर हो गया।
उम्मीद करता हूँ आपसे ये दोनों के दोनों एग्जाम्पल समझ में आ गए होंगे। समझ में आए होंगे तो इस वीडियो के लिए लाइक का बटन जरूर से दबा देना, और अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हो तो फिर चैनल जरूर से सब्सक्राइब कर लेना।